शाम को कुछ अलग ही खाने का मन करता है, जैसे चटपटा तीखा। तो आज बनाएँगे ब्रेड से ऐसी रेसिपी जो झटपट बनकर तैयार हो जाती है और खाने में भी टेस्ट बहुत ही अलग। तो चलिए सुपर टेस्टी रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। फ्राई पैन लेंगे, फ्राई पैन में एक स्पून तेल डालेंगे, थोड़ी सी जीरा और थोड़ी सी ही राई डालेंगे और इसे तब तक भूनेंगे जब तक ये चटक ना जाए। इसे कंटिन्यू हमें दो तीन सेकंड तक हम भूनेंगे ना तो इसका कलर चेंज हो जाएगा। अब ये बॉयल आलू मैंने पहले ही कर लिए थे तो दो या तीन मैंने बॉयल आलू लिए हैं, इसे मैंने अच्छी तरीके से मैश कर लिया। थोड़ी सी हल्दी पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, लाल मिर्च पाउडर और गरम मसाला डालकर इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे। इसे तब तक मिलाएँगे जब तक स्मूथ सा पेस्ट में अच्छी तरीके से ना मिल जाए और हमारे जो आलू की स्टफिंग है ना कुछ इस तरीके से ना हो जाए। कंटिन्यू तब तक हम इसे मैश करते रहेंगे। अब खूब सारा हरा धनिया डालकर इसे फिर से मिला देंगे। तो ये हमारा आलू का पेस्ट बनकर तैयार है। देखिए कितना देखने में यमी लग रहा है और ये रेडी भी हो चुका है। तो गैस का फ्लेम हम बंद कर देंगे, इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इधर हम हम प्याज के डो की तैयारी करेंगे। तो ये मैंने चार से पाँच प्याज को लंबे लंबे स्लाइसेस में काट लिया है कुछ इस तरीके से। और इस मेजरमेंट से यानी कि आधी कटोरी हम बेसन लेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, ऊपर से खूब सारा हरा धनिया और एक चौथाई चम्मच इसमें अजवाइन डालेंगे। और हल्के हल्के हाथ से ना इसे अच्छी तरीके से मिलाएँगे और थोड़ा थोड़ा पानी के फुवारे देकर ना इसका एक स्मूथ सा इस तरीके से पेस्ट बना लेंगे। इसे ज़्यादा ढीला नहीं बनाएँगे और ज़्यादा टाइट नहीं बनाएँगे, मीडियम ही बनाएँगे ताकि जो हम इसकी स्टफिंग लपेटेंगे ना ब्रेड पर तो वो अच्छी तरीके से लिपट जाए। ये ब्रेड लिया है, ब्रेड में के चारों कोनों को मैं कुछ इस तरीके से काट लूँगी। इस कटर से ही बहुत आसानी से कट कर स्क्वायर टाइप में कट भी जाता है। तो देखिए कुछ इस तरीके से ये कट चुका है और ये बहुत आसानी से धीरे धीरे काटेंगे ना तो ये कटेगा। और इस तरीके से इसके चारों फोल्डों को मैं अलग कर लूँगी। तो ये देखिए ब्रेड का पीस तैयार है। इस पर हम बेलन से अच्छी तरीके से बेल देंगे ताकि अच्छी तरीके से सेट हो जाए। इसी तरीके से सभी ब्रेड के टुकड़ों को मैं बेल लूँगी। अब इसमें जो आलू की स्टफिंग तैयार की थी ना वो डालकर इसे स्पून से चारों तरफ अच्छी तरीके से फैलाएँगे ताकि जो स्टफिंग का लेयर है ना वो जब हम इसे बनाएँगे ना तो बहुत ही अच्छा निखर कर आएगा। और ऊपर से इसमें डालेंगे चटपटे के लिए ये हरी वाली मिर्च तीखी चटपटी है ना, अलग रेसिपी। और देखने में और खाने में इतनी स्वादिष्ट लगेगी जब इसे खाएँगे ना कि इसे बार बार बनाएँगे। इस तरीके से रोल कर देंगे। रोल करने के बाद देखिए इस तरीके से एक एक करके मैं सभी को यही स्टेप बाय स्टेप ना ब्रेड के पीसेस को मैं तैयार कर लूँगी और ही टाइम भी नहीं लगता, सभी को सबसे पहले इस तरीके से तैयार कर लीजिए। और जब आप इसे दूसरे नेक्स्ट प्रोसेस के लिए करेंगे ना तो टाइम भी नहीं लगेगा और झटपट बनकर तैयार भी हो जाएगा। तो इस तरीके से सारे ब्रेड पे ये मैंने पेस्ट फैला लिया और इसी तरीके से फिर इस पर ऊपर से डालेंगे चटपटा तीखा ग्रीन चिली। ग्रीन चिली डालने के बाद इसका रोल तैयार कर लेंगे। तो ये भी हमारी स्टफिंग इस तरीके से बनकर तैयार होगी, देखिए, है ना। स्टेप बाय स्टेप सारे हम इसी तरीके से ब्रेड रोल तैयार कर लेंगे। और ये देखिए सारे ब्रेड रोल बनकर तैयार हो गए हैं, कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। और जो प्याज की हमने स्टफिंग तैयार की थी ना, इसे अच्छी तरीके से फिर से मिला देंगे। मिलाने के बाद ये कुछ इस तरीके से दिखाई दे रहा है, देखिए। अब इसे ब्रेड के पीस में ना चारों तरफ से अच्छी तरीके से हम लपेटेंगे। जो प्याज की लेयर है ना इस ब्रेड के ऊपर अच्छी तरीके से लपेटने पे वो अच्छा टेस्ट प्याज का, ब्रेड का, आलू का निखर कर आता है ना। और स्नैक्स में इस तरीके के स्नैक्स आप छोटी मोटी किटी पार्टी में, बच्चों के बर्थडे में, कोई भी घर में स्पेशल ओकेजन हो ना, तो इसे इस तरीके से तैयार करके रख के फटाफट इसे फ्राई करके बच्चों के स्नैक्स में देंगे ना तो बस आपकी तारीफ़ होगी। कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में तेल गर्म हो जाए ना तब एक एक करके सभी को डालेंगे। हाई फ्लेम पर जब इसे अच्छी तरीके से अलट पलट करके हम इसे सेकेंगे। जब ये अच्छी तरीके से दोनों तरफ से हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से सेक जाए तो इसका गैस का फ्लेम हम मीडियम कर देंगे और इसे तब तक सेकेंगे जब तक ये गोल्डन ब्राउन कुछ इस तरीके से ना हो जाए। देखने में कितना यमी दिखाई दे रहा है देखिए। और जब इसका टेस्ट तो बहुत ही अच्छा। कंटिन्यू इसे हाई फ्लेम पे इस तरीके से हम सेकते जाएंगे ना तो ये हमारा स्नैक्स बनकर तैयार है। देखिए कितना देखने में यम्मी। इस तरीके से इसे कंटिन्यू हम, हम अलट पलट करके सेकते जाएंगे। जब इसका कलर कुछ इस तरीके से हो जाएगा ना तो एक एक करके सभी को हम निकाल लेंगे। और जब इस तरीके से आप इसे ऐसे भी खा सकते हैं, पर मैं इसे कुछ अलग तरीके से सर्व करूँगी ना तो इसका टेस्ट और निखर के आएगा। तो देखिए अब इसे हम प्लेट में निकाल लेंगे। थोड़ा सा ठंडा होने के बाद इसे हम इस तरीके से चाकू से ना गोल गोल शेप में पीसेस काटेंगे। इससे देखिए एक एक स्नैक्स हमारा कितना अच्छा दिख रहा है। और इस तरीके के पीसेस करने से ना ये बहुत यम्मी और अलग तरीके का स्नैक्स दिखेगा। और बच्चे जो आप किसी को भी देंगे इसे खाने का ना मना नहीं करेगा। आप इस स्नैक्स को कभी भी बनाइए, खाइए और बहुत ही टेस्टी रेसिपी, देखने में यम्मी, खाने में बहुत ही स्वाद। तो देर फिर किस बात की है, तो इस रेसिपी को आप एक बार इस तरीके से बनाइए, खाइए और खिलाइए और इन्जॉय कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।